लोटस आयरुवेदा इंडिया में आपका स्वागत है मैं हूं उत्पल चौधरी आज हम बात करेंगे इन चीजों को मिलाकर बनाएं एंटी इंफ्लेमेंटरी चाय मेटापॉलिज्म रहेगा बेहतर तो आई शुरू करते हैं आज के वीडियो लेकर नों से पहले बोलना चाह चली और खानपान के कारण इन दिनों लोगों कई प्रकार की स्वास्ते समस्यां हो रही है इन स्वास्ते समस्यां में सूजन सरीर की सूजन और इम्यून सिष्टम का कमजोर होना एक आम बात है सरेरिक सूजन के कारण आपका बजन बड़ा हुआ नजर आ सकता है वहीं इम्यून सिस्टम कमजोर होने की बज़े से बार बार सर्दी, खासी, जुकां और बुखार जैसी समस्यों का खत्रा रहता है पिछले काफी समय से अगर आप भी बार बार बिमार पढ़ रहें और आपकी सरेरिक सूजन है तो आसे ही डाइट में एंटी इंफ्लेमेंटी चाय को जरूर समील करें क्या होती है एंटी इंफ्लेमेंटी चाय एंटिफ इंफ्लेमेंटरी चाय में ऐसे पोसक तक्त्तो होते हैं जो सरीर की सूजन को कम करके इम्विन सिश्टम को श्टाउं करते हैं इस चाय को कई पिकार की जड़ी ब्यूटियों या फिर घर के मसालों से बनाया जाता है ये पोसक तक्तो हार्मोन को संतुलित करके सरीर की सूजन को कम करते हैं एंटिफंटरी चाय पीने के फाइदे । तो सबसे पहले है सूजन को करता है कम एंटी इंफलेमेंटिक चाय सरीर में सूजन को कम करने में मदद करती है इससे जोड़ों और मास्पेशियों में दर्थ से रहात मिलती है इस चाय को बनानी के लिए अधरक जैसी चीजों का इस्तेमाल किया जाता है इनमें प्राक्तिक त एंटी इंफलेमेंटिक चाय को बनाने के लिए इस्तिमाल किये जाने वाले मसालों में एंटी ऑक्सिरेंट और फाइटो न्यूट्रेसिंस होते हैं यह पोशक्तत इमून सिश्टम को मजूद बना कर सरीर को बीमारियों से लड़ने की छंता प्रदान करते हैं गर्ष्टिक समध्र से दिलाता है रहात जिल लोंगों को खाना कहने के बाद पीट में दर्ड गैस और कब्ज जैसी गर्ष्टिक समस्षा होती हैं उनके लिए anti-inflammatory चाय बहुत फादेवंद होती है इस चाय में fiber पाया जाता है जो गश्टिक यह समस्या से रहत दिलाता है ने इन्टी इंफ्लिमेंटी चाय में मेटापॉलोच्म को भाने वाले तक्त्त होते हैं सिस्टम को तेज Month करें पायट बानइंग और मैं स्व१ाई काחतीयान करने से बजन घटाने में मदद मिलती है एंटी इंफ्रेमेंडी चाय की डिसीपी अपने वीडियो में जो मैं आपको बता रहा हूँ उसी सबसे आप चाय बना सकते हैं तो चाय की समगरी है अद्रक आदा इंच कद्दूकस किया हुआ हल्दी आदा इंच कद्दूकस किया हुआ कच्ची हल्दी की बात कर रहा हुआ है काली मीर्ज तीन से चार पीस दाल चीनी आदा इंच सेदा नमक क्वाटर चमच पानी एक ग्लास अभी चाय बनाने का तरीक आपको बता रहा हूं एक पैन को गैस पे चलाएं और उसमें एक से डियर ग्लास पानी डाल कर गर्ण करें पानी को गर्न करने के बाद उसमें दाल चीनी आदरत हल्दी और काली मिच डाले पानी में सभी चीजों को तक पुबाले जब तक कि उसका रंग ना बदर जाए और आधा ना हो जाए अब इसमें निगु का रस और सेदा नमक डाले सेदा नमक टेस्ट के साब से आप रोजाना इस चाय का सेवन अपने रेगुलर चाय की तरह कर सकते हैं एंटी इंफिलेमेंटी चाय सेहत के लिए बहुत फादे बंद होती हैं उससे अपनी रोज मर्रगी डाइट का हिस्सा बना कर आप इसे फाइदा उठा सकते हैं तो यह था हमारा आज का वीडियो आप तो कैसा लगा आप अससे बताएं धन्यवाद